नमस्कार दोस्तों, तो हम RO ARO के लिए GS का test series देख रहे थे जो कि study for civil services द्वारा तैयार किया गया है। हंड्रेड क्वेश्चन हमने देख लिया है, हंड्रेड वन से देखते हैं और ये लास्ट वीडियो है। तो सबसे पहला लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन कीजिए। क्या कथन है? हाल ही में सशस्त्र सीमा बल ने ice hockey association of India की राष्ट्रीय आइस हॉकी प्रतियोगिता जीती। तो ये कथन गलत है। क्यों? सशस्त्र सीमा बल मतलब एसएसबी के बारे में बोल रहा है कि इसने राष्ट्रीय आइस हॉकी प्रतियोगिता जीत ली है, जिसका आयोजन ice hockey association of India ने किया था। जीता दरअसल में आईटीबीपी ने है और लिख दिया है सशस्त्र सीमा बल, तो इसलिए गलत हो गया कथन। तो पहला तो कथन गलत हो गया, चुनाव भी ऐसे गलत का ही करना है। दूसरा कथन क्या है? हाल ही में निखिल श्रीवास्तव ने माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार जीता है। तो ये बात सही है कि निखिल श्रीवास्तव ने माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार जीता है, तो दूसरा कथन गलत है, जबकि चुनाव करना है गलत का। दूसरा कथन सही है, चुनाव करना है गलत का, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट है जो मैंने कलेक्ट कर रखे हैं, चाहता हूं कि आपको बताऊं। तो सबसे पहले निखिल श्रीवास्तव के बारे में जान लेते हैं। तो ये भारतीय गणितज्ञ हैं। इनको पुरस्कार क्यों मिला ये माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार? क्योंकि कैडिसन सिंगर समस्या कुछ है मैथ्स में और रामानुजम ग्राफ, इन दोनों पर लंबे समय से कुछ जिसका सॉल्यूशन नहीं मिला था जिन प्रश्नों का, उन पर ये काम कर रहे थे, इसीलिए इनको मिला है। इनके अलावा दो अन्य लोगों को भी मिला है। किनके अलावा? निखिल श्रीवास्तव के अलावा। क्या हो, क्या मिलता है माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार में? एक लाख यूएस डॉलर मिलता है और माइकल एंड शीला पुरस्कार जो है ये दो हज़ार सत्रह से मिल रहा है। ठीक है, अच्छा, अगर ये क्वेश्चन पूछ ले कि ice hockey association of India के अध्यक्ष कौन है, तो के एल कुमार हैं। ठीक है, जीता तो आईटीबीपी था, हारा कौन था? तो हारा था लद्दाख। तो कभी-कभी हारने वाले भी क्वेश्चन पूछ लेता है। वैसे आईटीबीपी के बारे में बात कर रहे हैं तो इसकी स्थापना चौबीस अक्टूबर नाइनटीन सिक्सटी टू को हुई है, हेडक्वार्टर दिल्ली में है। और अगर पूछ ले कि आईटीबीपी के डीजी कौन है, तो एस एस देसवाल ये आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल हैं। ठीक है, एक सबसे महत्वपूर्ण फैक्ट ये है कि भारत में लद्दाख को आइस हॉकी का कैपिटल कहा जाता है। तो अगर क्वेश्चन बने कि आइस हॉकी की कैपिटल भारत में कौन सा स्थान है, तो लद्दाख है। ठीक है, वैसे ये जो राष्ट्रीय आइस हॉकी प्रतियोगिता हुई थी, ये कश्मीर का जो गुलमर्ग है वहीं आइस रिंग है वहीं हुई थी ये। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में किसे business standard banker of the year award के लिए चुना गया है? इसी में दूसरा क्वेश्चन भी है, किस केंद्रीय मंत्री ने तस्करी और फर्जी व्यापार के लिए के खिलाफ आंदोलन दो हज़ार इक्कीस के सातवें संस्करण का उद्घाटन किया? तो उद्घाटन किया है डॉक्टर हर्षवर्धन ने। अब वो मंत्री तो है नहीं, पहले स्वास्थ्य मंत्री थे देश के। और जो लिखा हुआ था कि business standard banker of the year award के लिए चुना गया है, तो श्याम श्रीनिवासन को चुना गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। तो सही विकल्प का चयन करना है, देखते हैं क्या लिखा हुआ। हाल ही में नितिन गडकरी ने नए फोर लेन थलतेज सिलाज रंचारदा रेलवे ओवरब्रिज का उद्घाटन किया है। तो नितिन गडकरी ने नहीं किया है, अमित शाह ने किया है। ठीक है, ध्यान रखना है किस चीज़ का उद्घाटन, four lane Thaltej Silaj Rancharda railway overbridge. ठीक है, नेक्स्ट लिखा हुआ है कि कर्नाटक के राज्यपाल वजुभाई वाला ने अवलोकन सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है? तो राज्यपाल वजुभाई बाला ने नहीं किया, जो अभी नए सीएम, अरे वो उस समय जो सीएम थे बी एस येदियुरप्पा, वो किए थे। वैसे अभी कर्नाटक के सीएम बदल चुके हैं, बासवराज बोम्मई नाम है जो नए सीएम है कर्नाटक के, बासवराज बोम्मई, ठीक है। तो ये था, इसलिए मतलब पूछू बोल रहा था सही विकल्प कौन है, दोनों में से कोई सही नहीं है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए। तो पहला कथन क्या है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने ई संपदा ऐप एवं वेब पोर्टल लॉन्च किया है। तो ये कथन सही है, ई संपदा ऐप और वेब पोर्टल लॉन्च किया है केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने। दूसरा लिखा हुआ है, हाल ही में हरियाणा सरकार ने P R insight mobile app और वेब पोर्टल लॉन्च किया है। तो P R insight mobile app और वेब पोर्टल लॉन्च हरियाणा नहीं पंजाब सरकार ने किया है। तो गलत का चुनाव करना था तो केवल दो हो जाएगा, विकल्प बी नंबर। नेक्स्ट है, निम्न में से सही विकल्प का चुनाव करना है। तो लिखा हुआ पहले कि हाल ही में नीति आयोग ने भारत का पहला डिजिटल एसेस एसेट मैनेजमेंट और स्टोरेज प्लेटफॉर्म डीजी बॉक्स लॉन्च किया है। चुनना क्या है सही कथन को, तो ये कथन सही है। नीति आयोग ने पहल, भारत का पहला डीजी एसेट मैनेजमेंट और स्टोरेज प्लेटफॉर्म डीजी बॉक्स के नाम से लॉन्च कर दिया। दूसरा है, उड़ीसा के कटक शहर में भारत के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम की स्थापना की जा रही है। तो ये कथन गलत है। ये बात सही है कि भारत के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम की स्थापना की जा रही है और उड़ीसा में ही की जा रही है, लेकिन कटक में नहीं, राउरकेला में की जा रही है। तो दूसरा कथन तो गलत हो गया, चुनना था सही को, तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट है, जैसे ये कि भारत में हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद को कहते हैं, और अभी करंट अफेयर में बात चल रहा है कि राष्ट्रीय खेल दिवस, अच्छा राष्ट्रीय खेल दिवस इन्हीं के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। कितने तारीख को मनाया जाता है आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जो राजीव गांधी खेल पुरस्कार था इसका नाम बदल के अब मेजर ध्यानचंद के नाम पर रख दिया गया है, ठीक है। कुछ एक्स्ट्रा और भी है, जैसे आप नीति आयोग के बारे में है तो नीति आयोग के बारे में आपको पता है कि एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को इसकी स्थापना हुई है। फुल फॉर्म क्या है, national national institution for transforming India, और प्रधानमंत्री इसके पद अध्यक्ष होते हैं, इसको भारत का थिंक टैंक कहा जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रकाश जावड़ेकर ने भारत में तेंदुओं की स्थिति 2018 रिपोर्ट जारी की है, ठीक है। इस रिपोर्ट के अनुसार चार वर्षों में भारत में तेंदुए की आबादी में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और एक क्वेश्चन तो ये हो गया, दूसरा क्वेश्चन और पूछ दिया कि हाल ही में किसी associated chambers of commerce and industry of India का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। तो association associated chambers of commerce and industry के ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष जो नियुक्त हुए हैं उनका नाम है निरंजन हीरानंदानी, ठीक है। और ऊपर में जो क्वेश्चन था कि दो हज़ार अठारह जो तेंदुए की आबादी में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो कुल मिलाकर साठ परसेंट की वृद्धि हुई है, तो विकल्प बीस का सही आंसर है। इसमें एक करेक्शन करना है कि प्रकाश जावड़ेकर अब पर्यावरण मंत्री नहीं है, भूपेंद्र यादव पर पर्यावरण मंत्री हैं, ठीक है।
अच्छा, एक दो और है कुछ इसमें रिवीजन वाले कुछ पॉइंट है शायद। एक अध्यक्ष के नाम पर ये भी तो आया था ना, जब जैसे अभी पढ़े ना हम कि associated chambers of commerce and industry of India के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं कौन, निरंजन हीरानंदानी। तो उसी तरह से एक हमने पढ़ा था सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष, तो अशोक कुमार माथुर को नियुक्त किया गया था, 2014 में नियुक्त हुआ, 2015 में उन्होंने रिपोर्ट दिया था, ठीक है। अच्छा, एक नियुक्ति से संबंधित अजय मल्होत्रा के बारे में पढ़ा था, कौन है, किस रूप में नियुक्ति हुई है इनकी, तो यूएनएचआरसी में सलाहकार समिति के सबसे पहले भारतीय अध्यक्ष के रूप में अजय मल्होत्रा की नियुक्ति हुई है, तो आपको याद आ रहा होगा ये। नेक्स्ट है, निम्न में से गलत विकल्प का चयन करना है। तो क्या है लिखा हुआ, हाल ही में सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने एनपीसीआई के साथ मिलकर RuPay select credit card launch किया है। तो रुपे सेलेक्ट क्रेडिट नहीं, डेबिट कार्ड लॉन्च किया है, तो ये गलत हो गया। चुनना क्या है, गलत ही। हाल ही में सेबेस्टियन वेटल ने 2020 का BBC sports personality of the year award जीता, तो ये कथन इसलिए गलत हो गया क्योंकि सेबेस्टियन वेटल नहीं, लुइस हैमिल्टन ने जीता है क्या, BBC sports personality of the year award. तो दोनों कथन गलत हो गया, इसलिए विकल्प सी इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि गलत ही तो पूछ रहा था। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय बॉक्सरों ने कोलोन बॉक्सिंग विश्व कप में तीन गोल्ड मेडल जीते हैं, निम्न में से कौन स्वर्ण पदक विजेता है? तो स्वर्ण पदक विजेता साक्षी चौधरी रही हैं, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, महत्वपूर्ण मिश्र धातु और उनके उपयोग से संबंधित सही विकल्प का चयन कीजिए। तो करंट अफेयर वाला क्वेश्चन खत्म हो गया, विज्ञान यानी कि साइंस वाला शुरू हो रहा है। एक साइड मिश्र धातु है, दूसरा उपयोग है। तो देखिए हमें चुनना क्या है, सही विकल्प चुनना है। तो जर्मन सिल्वर बर्तन बनाने में यूज होता है, एकदम सही है। टाइप मेटल प्रिंटिंग उद्योग में यूज होता है, यह भी सही है। और फोर्थ नंबर रोज मेटल, ये स्वचालित फ्यूज बनाने में यूज होता है, यह भी सही है। जबकि तीसरा नंबर गलत है। जो मैग्नीलियम है, ये मैग्नीलियम का यूज हवाई जहाज़ की बॉडी बनाने में यूज होता है, मैग्नीलियम का यूज। यहाँ पर कुछ और लिखा हुआ है, मैं जानबूझ कर नहीं पढ़ रहा हूँ कि अवचेतन मन में भी ना जाए। तो एक दो चार ये इसका सही आंसर हो गया, तो विकल्प बी इसका है, ठीक है। अच्छा, जर्मन सिल्वर जो होता है ना, इसमें साठ परसेंट तांबा होता है, बीस परसेंट निकल होता है और बीस परसेंट जस्ता होता है। तो ये एक्स्ट्रा फैक्ट था थोड़ा। नेक्स्ट, यौगिकों के सामान्य नाम तथा रासायनिक नामों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। तो जो सही विकल्प है वो चूना को कैल्शियम ऑक्साइड कहते हैं, एकदम सही है। चूना पत्थर को कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं, यह भी सही है। फिर फोर्थ नंबर में रसायनों का राजा एसिटिक एसिड को कहा जाता है, यानी सल्फ्यूरिक एसिड को, यह भी सही है, एच टू एस ओ फोर जिसको कहते हैं, तो ये सही है। जबकि जो तीसरा नंबर है ना, साल्ट पीटर के सामने लिखा पोटेशियम नाइट्रेट, ये गलत है, ठीक है। तो जो सही था सिर्फ वो मैंने देखा। नेक्स्ट है, निम्न में से सही विकल्प का चयन कीजिए। तो सही विकल्प का चयन करना है, तो देखिए सही विकल्प सिर्फ तीसरा है। एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान जो होता है नाइन पॉइंट वन इंटू दस पे पावर माइनस थर्टी वन होता है, ठीक है।
जबकि जो एक प्रोटॉन का द्रव्यमान जो होता है, तो प्रोटॉन का द्रव्यमान होता है one point six seven two into ten to rise to the power minus twenty four, यानी वन पॉइंट सिक्स सेवन टू गुने दस पे पावर माइनस चौबीस होता है, ठीक है। और न्यूट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है उसका होता है one point six seven four, बस दस पर पावर माइनस चौबीस ये भी होता है। दोनों में अंतर सिर्फ एक है सेवन टू, एक है सेवन फोर। सेवन फोर किसका है? न्यूट्रॉन का द्रव्यमान का, और प्रोटॉन के द्रव्यमान का सेवन टू है, ठीक है। उलट करके दे दिया गया था, ऑप्शन सेट किया गया था, इसका वाला इसके साथ, इसका वाला इसके साथ। नेक्स्ट देखते हैं, विभिन्न परमाणु मॉडलों के आधार पर परमाणु संरचना से संबंधित सही विकल्प का चयन कीजिए। तो परमाणु संरचना से संबंधित सही विकल्प जो है ठोस गोला मॉडल, जिसको सॉलिड स्फीयर मॉडल कहते हैं, इसे किसने दिया था? जॉन डाल्टन ने दिया था, एकदम सही है। फिर और जो सही, फिर लिखा हुआ क्वांटम मॉडल, तो इसको नील्स बोर ने नहीं, एरविन श्रोडिंगर ने दिया था क्वांटम मॉडल को, ठीक है। तो ये गलत हो गया। नाभिकीय मॉडल को अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने दिया था और प्लम पुडिंग मॉडल को जे जे थॉम्सन ने दिया था। तो एक और तीन, एक तीन और चार, ये सही है, विकल्प बी में इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, प्रति अनुत्याग किए गए हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या के आधार पर अम्लों के प्रकार से संबंधित विषम विकल्प का चयन कीजिए। तो विषम विकल्प का जो चयन करना है वो विकल्प डी है, क्योंकि नाइट्रिक अम्ल जो होता है ये मोनोप्रोटिक अम्ल होता है, जबकि आर्सेनिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल और फास्फोरिक अम्ल ये तीनों क्या होता है, पॉलीप्रोटिक अम्ल होता है, तो इसलिए विषम विकल्प डी हो गया। नेक्स्ट है, महत्वपूर्ण मापन उपकरणों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। मापन उपकरण, तो देखिए मैग्नेटोग्राफ से क्या हम मापन करते हैं? चुंबकीय क्षेत्र का मापन करते हैं, ना कि प्रवाह का, तो इसलिए गलत हो गया। मैनोमीटर से तो वायुदाब का मापन करते हैं, तो आपको भी पता होगा, और सिस्मोमीटर से त्वरण का माप होता है, जबकि मैग्नोमीटर जो होता है, मैग्नोमीटर, इससे चुंबकीय प्रवाह का हम करते हैं। तो मैग्नोमीटर से चुंबकीय प्रवाह का मापन और मैग्नेटोमीटर से, मैग्नेटोमीटर से चुंबकीय क्षेत्र का मापन करते हैं। तो दोनों ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है, तो ध्यान से देखना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है ध्वनि तरंगों के वर्गीकरण से संबंधित गलत विकल्प का चयन करना है। तो पहले सही वाला विकल्प देख लेते हैं। जैसे श्रव्य तरंगे 20 से 20,000 हर्ट्ज के बीच में होती है तो ये सही है, जबकि पराश्रव्य तरंगे क्या होती है, तो ये 20,000 हर्ट्ज से अधिक वाली पराश्रव्य तरंगे होती है। यहाँ पर कुछ उल्टा दे दिया है, 20 हर्ट्ज से कम वाली बोल दिया, तो 20 हर्ट्ज से कम वाला तो अपश्रव्य तरंगे होती है, जो कि विकल्प मतलब तीसरे वाले कथन में होना चाहिए था, तो इसलिए दूसरा और तीसरा गलत हो गया, यहाँ पर आंसर बी हो जाता है, ठीक है। मैं फिर से एक बार बोल देता हूँ, श्रव्य तरंगे 20 से 20,000 हर्ट्ज तक होती है, पराश्रव्य तरंगे 20,000 से अधिक हर्ट्ज वाली होती है, और अपसर्ग तरंगे 20 हर्ट्ज से कम वाली होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट है प्रमुख विद्युत चुंबकीय तरंगों के खोजकर्ताओं से संबंधित सही विकल्प का चुनाव करना है। तो विद्युत तरंग, चुंबकीय तरंग है एक साइड और दूसरे साइड उसके खोजकर्ता के नाम है, कौन सही है चुनना है। तो परावैज्ञानिक विकिरण के खोजकर्ता जोहान विल्हेम रिटर है, ये सही है, ठीक है। और एक्सरे किरण के खोजकर्ता विल्हेम कॉनराड रॉन्टजन है, ये भी सही है, जबकि दूसरा नंबर गलत हो गया। अवरक्त विकिरण के खोजकर्ता सर विलियम हर्शल हैं, न कि हेनरिक हर्ट्ज। तो अवरक्त विकिरण के खोजकर्ता सर विलियम हर्शल हैं, तो इस हिसाब से तो सी नंबर ऑप्शन एक और तीन ही सही होता है। अच्छा, अभी हमने कुछ परमाणु मॉडल से संबंधित और अब उसके आविष्कार आविष्कारकर्ता से संबंधित बातों को देखा था। तो ठोस गोला मॉडल के खोजकर्ता कौन है? John Dalton. क्वांटम मॉडल के खोजकर्ता एरविन श्रोडिंगर। नाभिकीय मॉडल के खोजकर्ता अर्नेस्ट रदरफोर्ड और प्लम पुडिंग मॉडल के खोजकर्ता जे जे थॉम्सन है। तो ये आपको याद आ ही रहा होगा। नेक्स्ट, पदार्थ के क्रांतिक कोणों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। तो देखिए, पानी का क्रांतिक कोण अड़तालीस दशमलव सात पाँच डिग्री होता है, ये सही है। हीरा का भी क्रांतिक कोण सही लिखा हुआ चौबीस दशमलव चार एक डिग्री होता है। लेकिन क्राउन कांच का जो क्रांतिक कोण होता है वो इकतालीस दशमलव एक चार होता है, यानी four one point one four होता है, जबकि यहाँ पर मतलब नीचे में दे दिया यही वाला बात। और फ्लिंच कांच जो, कांच जो होता है इसका क्रांतिक कोण thirty seven point three one degree होता है, ठीक है, यानी सैंतीस दशमलव तीन एक डिग्री होता है। तो इसका वाला उसमें, उसका वाला उसमें दिया हुआ था, इसलिए गलत हो गया। तो कुल मिलाकर सही एक और चार है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। वैसे क्रांति कोण किसे कहते हैं? तो जब विरल माध्यम से बने अपवर्तन कोण का मान नब्बे डिग्री होता है, तब सघन माध्यम में बने आपतन कोण को क्रांतिक कोण कहते हैं। उदाहरण यहाँ पर देखिए है, तो सघन माध्यम में जो क्रांतिक कोण बनता है, ये देखिए सघन माध्यम इधर वाला है, हाँ, जो सी से डिनोट किया गया है यहाँ पर, और ये जो है ये विरल माध्यम में आपतन कोण बना हुआ है तो नब्बे डिग्री का है, ठीक है। नेक्स्ट है, नाइट्रोजनी क्षारकों से संबंधित विषम विकल्प का चयन कीजिए। तो नाइट्रोजनी क्षारकों से संबंधित जो विषम विकल्प है, तो सम वाला पहले देख लेते हैं, मुझे सही सही थाइमीन, साइटोसिन और यूरेसिल, ये पिराडिमीन पिरामिडीन क्षारक होते हैं, जबकि एडिनिन जो होता है ये प्यूरिन क्षारक होता है। तो यही विषम है, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चलनी नलिकाएं कहाँ पाई जाती है? तो पौधे में भोज्य पदार्थ का दूसरा क्वेश्चन पूछ दिया, चलनी नलिकाएं कहाँ पाई जाती है और पौधे में भोज्य पदार्थ कहाँ एकत्रित होता है? तो देखिए, पौधे में भोज्य पदार्थ के लिए जहाँ तक बात है तो मृदुरक, मृदुतक में ये मतलब एकत्रित होता है, और चलनी नालिकाएं जो कहाँ पाई जाती है तो फ्लोएम में पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है अपराध सॉरी अपस्थानिक जड़ों के रूपांतरण से संबंधित गलत विकल्प का चयन करना है। तो पहले सही वाला देख लेते हैं, और है ये कि अपस्थानिक जड़ों के रूपांतरण से संबंधित, तो वायवीय मूल ये आर्किड ये सही है यहाँ पे, और वलयता मूल शकरकंद के लिए नहीं सिनकोना में होता है, ठीक है।
और साकंद मूल ये शकरकंद में होता है, तो उलट करके इसका वाला उसका, उसका वाला उसमें दिया हुआ था, ठीक है। अच्छा, शकरकंद से जब बात आ रहा है तो हम शकरकंद का क्या खाते हैं? स्टेम खाते हैं, यानी तना। और सिनकोना के बारे में देख लेते हैं एक दो फैक्ट। क्या है फैक्ट? ये सदाबहार पादप है। इसका जो कुल है सिनकोना का, रुबिएसी कुल का होता है ये। इसके छाल से कुनैन नामक औषधि बनती है जो मलेरिया ज्वर के दवा के रूप में काम करता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन मध्य मस्तिष्क का भाग है, तो और निम्न में से कौन पश्च मस्तिष्क का भाग है? तो देखिए, मध्य मस्तिष्क का भाग सेरिब्रल पेंडिकल है और निम्न मस्तिष्क का जो भाग है, सॉरी पश्च मस्तिष्क का जो भाग है वो सेरिव-, सेरिवेलम है। मैं फिर से बोलता हूँ, पश्च मस्तिष्क का भाग सेरिवेलम है, मध्य मस्तिष्क का भाग सेरिब्रल पेडिकल है, ठीक है। नेक्स्ट है, जीवाणु जनित रोगों से संबंधित सही विकल्प का चयन कीजिए। तो जीवानी, जीवाणु जनित जो रोग है ना, तो सही विकल्प के बारे में प्लेग का पस्चुरेला पेस्टिस के कारण होता है प्लेग, तो ये सही है। जबकि तो गलत है कौन सा? क्योंकि चुनाव क्या करना है, चुनाव तो करना है आ, सही विकल्प का चुनाव करना है, तो ये सही है। दूसरा लिखा हुआ है काली खांसी, तो काली खांसी के लिए जो जीवाणु है जो रिस्पॉन्सिबल वो है बोर्डिटेला। अच्छा, और जो यहाँ पे लिखा हुआ है टोपोनेमा पैलिडियम, तो ये पैलिडियम, तो टेपोनेमा पैलिडियम जो है ये सिफिलिस रोग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ये जीवाणु, जबकि काली खांसी के लिए बोर्डिटेला जीवाणु रिस्पॉन्सिबल होता है। कोढ़ के लिए सही लिखा हुआ माइकोबैक्टीरियम लेप्रोसी, तो इसी के इसी जीवाणु के कारण कोढ़ होता है, जबकि पस्चुरेला पेस्टिस के कारण प्लेग होता है। तो एक और तीन सही था, इसलिए विकल्प सी सही हो गया। दूसरा नंबर गलत था, क्यों गलत था? क्योंकि काली खांसी बोर्डिटेला जीवाणु के कारण होता है, ना कि टेप्रोनेमा पैलिडिनियम के कारण। टेपोनेमा पैलिडियम जो है इसके इसके कारण सिफिलिस नामक रोग होता है। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए विकल्प, अच्छा मैथ वाला आ गया क्वेश्चन। तो देखिए नीचे दिए गए विकल्पों में निम्न से कौन प्रश्नवाचक चिन्ह पर आएगा, मतलब इसका सीरीज ढूंढना है। मैंने बहुत कोशिश की, मुझे समझ में नहीं आया, इनका भी वीडियो मैंने देखा डेढ़ घंटा खर्च करके, लेकिन सॉरी दो घंटा के आसपास, लेकिन वहाँ भी कुछ नहीं, बस ऐसे ही आंसर बता के वो भी निकल गए हैं। और मैंने नेक्स्ट रीजनिंग से संबंधित क्वेश्चन है कि यदि किसी कोड भाषा में सपोर्ट को इस तरह S S N Q O V R लिखा जाता है तो उसी कोड भाषा में अट्रैक्ट को कैसे लिखा जाएगा? तो आपको पता ही है कि प्लस और माइनस या फिर डिवाइड या फिर मल्टीप्लाई या स्क्वायर का जो फॉर्मूला होता है उसी तरीके से आपको यहाँ पर ढूंढना पड़ेगा। तो जब आप ढूंढेंगे तो इसमें दो है, प्लस माइनस भी है, तो आपको ये विकल्प सी इसका सही आंसर मिलेगा। अब देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट में क्या लिखा, ये आसान सा क्वेश्चन है, मैंने यहाँ पर सॉल्यूशन भी इसका कर दिया है, आपको मैं बता देता हूँ, सिर्फ PDF आज मिल जाएगा तो उससे आप देख लीजिएगा। एक व्यक्ति के चित्र को देखते हुए दिवाकर ने कहा, तो चित्र ये है, ठीक है, दिवाकर क्या कह रहा है, इसकी माँ मेरे पिता के पुत्र की पत्नी है। तो ये जो चित्र में है ना, इसकी माँ, ठीक है, मेरे पिता की, तो मेरे पिता, ये पिता मान लीजिए तो पुरुष है, पुत्र की तो ये पुत्र हो गया, इसकी पत्नी है, तो कुल मिलाकर के यहाँ से ऐसे बन रहा है, ठीक है। तो दिवाकर उस व्यक्ति से कैसे संबंधित है, मतलब ये दिवाकर इससे कैसे संबंधित है। एक खास बात और बोला है बीच में कि संजय के कोई भाई और बहन नहीं है। इस स्टेटमेंट का क्या मतलब निकलता है कि मतलब कोई दिवाकर के जनरेशन में कोई है ही नहीं, ठीक है। संजय का कोई, संजय कोई है व्यक्ति, उसका कोई भाई बहन नहीं है, पुत्र का नाम ही शायद संजय होगा। तो आपको सिर्फ ये बताना है दिवाकर उस व्यक्ति से कैसे संबंधित है। तो कुल मिलाकर के जो ऑप्शन है उस हिसाब से यही समझ में आता है कि पिता है, ठीक है। तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ये देखिए आसान सा क्वेश्चन है, दिव्या अनोखी से बड़ी है। तो दिव्या जो है डी भी ऐसे मान लेते हैं ये अनोखी से बड़ी है, तो अनोखी को नीचे रखते हैं, अनोखी से बड़ी हो गई, ठीक है। लेकिन सगुन से छोटी है, तो सगुन यानी कि एस ऊपर हो जाएगा, तो ये पहला बात बना। फिर लिखा हुआ दिया दिव्या से बड़ी है, दूसरा ये बन रहा है कि जो दिया है तो डी लिखते हैं, दिव्या से बड़ी है तो डी भी को नीचे लिखते हैं, तब ना दिव्या से बड़ी हो गई। अब फिर लिखा हुआ लेकिन सबसे छोटी नहीं है, अच्छा लेकिन फिर क्या लगा, दिया दिव्या से बड़ी है लेकिन सबसे छोटी नहीं है। सबसे छोटी मतलब सबसे नीचे दिव्या नहीं होगी जब ऐसे क्रम बनाएंगे तो। अब क्या पूछ रहा है, तो उनमें से सबसे बड़ा कौन है। तो देखिए एक इक्वेशन ये बना हुआ है, एक इक्वेशन ये बना हुआ है। दिव्या से जब छोटी नहीं, दिया जब सबसे छोटी नहीं है, दिया दिव्या से बड़ी है लेकिन सबसे छोटी नहीं है, तो फिर सबसे छोटी कौन हो जाएगा, सबसे छोटी जो है ये अनोखी हो जाएगी क्योंकि यही एक बचती है, ठीक है। तो इसलिए अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि उनमें से सबसे बड़ा कौन है, तो सबसे बड़ा एस यानी कि सगुन है, ठीक है। विकल्प सी इसका सही आंसर है। मैंने यहाँ पर सॉल्व किया है, पहला स्टेप में ये, दूसरे स्टेप में, तीसरे स्टेप में ये निकल जाता है। नेक्स्ट, रवि पूरब दिशा में चलना शुरू करता है, तो ठीक है भाई, देखिए इस तरह से ये डायरेक्शन बनेगा, रवि पूरब दिशा में चल रहा है। अब क्या बोल रहा है आगे, इसके बाद सात किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलता है, तो ठीक है सात किलोमीटर दक्षिण, पहले एक किलोमीटर चला है, वह एक किलोमीटर चलता है तो एक किलोमीटर देखिए यहाँ तक चल दिया, फिर दक्षिण दिशा में सात किलोमीटर चला है, वहाँ से वह दो किलोमीटर पूरब में चलता है, दो किलोमीटर इधर पूरब में चल दिया। फिर क्या लिखा हुआ है, अंत में वह ग्यारह किलोमीटर उत्तर दिशा में चलता है, तो ग्यारह किलोमीटर यहाँ उत्तर दिशा में चला है, तो ग्यारह किलोमीटर में यहाँ तक बात करेंगे तो सात किलोमीटर, इसके ऊपर फिर चार किलोमीटर जो कि यहाँ पर मैंने लिखा है। अंत फिर लिखा हुआ है वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर पर है, तो प्रारंभिक बिंदु मतलब यहाँ पे है और इसका प्रारंभिक बिंदु यहाँ था, तो ये निकालना होगा हमें। तो कुल मिलाकर के यहाँ तक तो मुझे पता है कि एक मीटर किलोमीटर है, और यहाँ से यहाँ नहीं पता चलेगा क्योंकि यहाँ दो है तो यहाँ पर भी दो हो जाएगा, तो कुल मिलाकर ये कितना हो गया, तीन हो गया, और यहाँ तक सात था तो ये चार हो गया, तो चार का स्क्वायर और तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन, और तीन का स्क्वायर नौ, तो कुल मिलाकर कितना आता है पच्चीस, अंडर रूट पच्चीस किसका स्क्वायर है, तो ये पाँच का हो जाएगा, इसलिए पाँच किलोमीटर, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ मैंने सॉल्व कर दिया है, PDF में आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, दिए गए कथन तथा निष्कर्षों को ध्यान से पढ़ें और यह चयन करेंगे कौन सा निष्कर्ष तार्किक रूप से कथन का अनुसरण करता है। तो क्या लिखा है, सभी जानवर पक्षी है। तो जो सभी जानवर हैं, ये जानवर वाला गोला, ये क्या है, पक्षी है। तो ये पक्षी वाला गोला, ये पक्षी में समझ लीजिए, ये जानवर है समझ लीजिए, ठीक है। यहाँ पर वैसे मैंने बनाया है। कुछ शेर पक्षी हैं, तो कुछ शेर पक्षी मतलब पक्षी का कुछ हिस्सा शेर है, ऐसा बोल रहा है। अब कथन क्या है, सभी पक्षी जानवर हैं, तो सभी पक्षी तो जानवर नहीं है, उसके थोड़ा सा ही तो जानवर हो सकता है ना, इसलिए गलत हो गया। कुछ शेर जानवर हैं, तो कुछ शेर जानवर का कोई संबंध बताया ही नहीं गया है, पक्षी और शेर का जरूर बताया गया, तो ये भी गलत हो गया, कोई संबंध ही नहीं है इसमें, तो कोई अनुसरण नहीं करता है, कोई निष्कर्ष अनुसरण नहीं करता, विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि एक्स वाई की बहन है, तो ठीक है भाई, यदि एक्स वाई की बहन है, जेड वाई की माता है, तो एक्स जो हो गई ये वाई की बहन हो गई, ठीक है, यानी एक्स यहाँ पर फीमेल है और वाई भाई, यानी कि अच्छा भाई है कि नहीं अभी तो डिसाइड नहीं होगा, आगे देखते हैं पहले। डब्लू अच्छा वाई की माता है, जेड जो है वाई की माता है, जेड जो है ये वाई की माता है, मतलब कि ये महिला है। डब्लू जेड का पिता है, तो जेड का पिता डब्लू हो गया यहाँ पे, और एक्स वाई की बहन नहीं है, यानी कि एक्स जो है ना, सॉरी बाई एक्स की बहन नहीं है, एक्स बाई की बहन है लेकिन बाई एक्स की बहन नहीं है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये भाई है, तो इससे डिसाइड हो गया इस बात को। तो बाई जेड से कैसे संबंधित है, हमें देखना कि बाई जेड से कैसे संबंधित है, ये बाई जेड से कैसे संबंधित है, तो मतलब कि जेड बाई को क्या बोलेगा, तो पुत्र बोलेगा, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, पुत्री इसलिए नहीं हुआ क्योंकि यहाँ डिसाइड हो गया कि एक्स की बहन नहीं है भाई, बहन नहीं तो भाई है। नेक्स्ट, यदि 24 जनवरी 2004 को शनिवार था तो 10 अप्रैल 2013 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा, तो ये देखिए बुध होगा, इसका निकाल विकल्प सी इसका सही आंसर। लेकिन निकालते कैसे हैं वो मैं बता देता हूँ। ये चार जो है ना, ये मतलब 2004 जो है और 2013 जो है, तो जब आप लीप ईयर को कंसिडर करके निकालेंगे तो कुल मिला के कितना दिन हो जाता है, और उस हिसाब से जब दिन देखेंगे ना तो सात से डिवाइड करके और आपको पता ही होगा उसको कट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर मैं बताऊंगा, थोड़ा टाइम समय लगेगा तो टाइम में वो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। अभी प्रीवियस ईयर वाला जो सॉल्व कर रहा हूँ ना उसमें इस तरह के क्वेश्चन हैं, तो उसमें मैं वहाँ पर सॉल्व कर करके बताऊंगा, तो वहाँ देख लीजिएगा। बहरहाल यहाँ पर ऑप्शन सी है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये मैं लिखना भूल गया यहाँ पर इसलिए बोल रहा हूँ, वरना लिख देता तो अभी बोल ही देता। नेक्स्ट लिखा हुआ है मिनट और घंटे की सुई seven is to twenty two पर कितना कोण बनाएगी, तो जब आप सात बज के बाईस मिनट होगा, जब आप देखेंगे घड़ी में तो एट्टी नाइन डिग्री का कोण बनेगा, ठीक है। ऐसे जब बनाएंगे तो ये बारह, ये छः हो गया और ये नौ और ये तीन हो गया, तो छः के बाद यहाँ सात आएगा और बाईस मिनट है तो कुल मिला के यहाँ पर आया एट्टी नाइन डिग्री कोण बनेगा। नेक्स्ट देखते हैं, पांच व्यक्ति राम, श्याम, चेतन, दीपा और एकता, ठीक है, राम, श्याम, चेतन, दीपा और एकता एक वृत्ताकार मेज पर बैठे हुए हैं, ऐसे एक दो तीन चार पाँच मान लेते हैं, ठीक है। चारों ओर केंद्र की ओर, अच्छा केंद्रों सब केंद्र की ओर मुख करे हुए हैं तो कोई बात नहीं।
श्याम चेतन व दीपा के मध्य में है, तो श्याम जो है चेतन और दीपा के मध्य में है। हम यहाँ पर भी ऐसे ही बना सकते हैं, एक ऐसे ही बना दिए, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो एक परिस्थिति तो ऐसे बनेगा, एक ऐसा भी तो बन सकता है, श्याम इधर है और चेतन दीपा, तो यहाँ हम दीपा को रख सकते हैं, यहाँ चेतन को रख सकते हैं, ऐसा भी बन सकता है। आगे क्या बोल रहा है, राम दीपा के दाएं से तीसरा है, तो जो राम है वो दीपा के दाएं से तीसरा है, तो एक दीपा के दाएं से, तो दाएं से तीसरा का मतलब क्या हो गया, इधर से, तो एक दो, एक दो तीन, तो यहाँ पर क्या हो सकता है, राम हो सकता है, ठीक है, दाएं से तीसरा। फिर अच्छा एक परिस्थिति ये भी तो बन सकता है ना कि दीपा यहाँ से दाएं से तीसरा, तो एक दो तीन यहाँ पर हो सकता है राम। अच्छा यहाँ पर नहीं बन रहा, इसका मतलब यहाँ पर एक दो तीन इधर से हो जाएगा दाएं से तीसरा। आगे क्या बोल रहा है, तो एकता को दाएं से चौथे स्थान पर कौन सा है। अच्छा एकता के दाएं से चौथे स्थान पर कौन सा, ये बताना होगा। तो एकता के दाएं से चौथे स्थान पर, तो एकता कहीं बैठेगी, एक ही जगह तो बचा है, तो या तो यहाँ बैठाइए चाहे वहाँ बैठाइए। दाएं से जब देखेंगे तो चौथे स्थान पर इसके यहाँ का दाएं इधर हो जाएगा, एक दो तीन चार राम हो रहा है, इधर से भी देखेंगे तो राम ही आएगा, तो कुल मिलाकर राम हो रहा है, इसलिए विकल्प बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक बार प्रैक्टिस करके देख लीजिएगा ये क्वेश्चन, इस तरह का क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में भी है। नेक्स्ट लिखा हुआ है सिक्सटी थ्री छात्रों की एक पंक्ति में सिमरन बाएं से चौबीसवें स्थान पर है, तो ठीक है, देखिए सिक्सटी थ्री लोगों की एक पंक्ति है और सिमरन जो है बाएं से यानी कि इस साइड से चौबीसवें स्थान पर है, ठीक है, तथा राज दाएं से तीसवें स्थान पर है, तो इधर से राज देखिए तीसवें स्थान पर यहाँ पर मैंने लिखा है, तो राज और सिमरन के बीच कुल कितने स्टूडेंट हैं, जबकि है टोटल कितना तिरसठ, तो टोटल है तिरसठ, ये चौबीस है और ये क्या है तीस है, तो तीस है यहाँ पे, और तो कुल मिला के ये देख लीजिए, इधर से अगर हम देखते हैं, इधर से लेते हैं तो तिरसठ में से तीस तो यहीं पर है, तो बचा कितना, तैंतीस बच गया। और तैंतीस में से चौबीस इस साइड से है, तो यानी कुल मिलाकर नौ है। दूसरे तरीके से बना सकते हैं, टोटल तिरसठ है, चौबीस माइनस कर दीजिए इसको, तो चौबीस माइनस करेंगे थर्टी नाइन आ जाएगा। अब थर्टी नाइन में तीस तक तो यहाँ पर है ही, यहाँ तक गिनती हो ही गया है, थर्टी नाइन यानी कि कुल मिलाकर नाइन नाइन आ सकता है। दो तरीके से ये बन सकता है, विकल्प सी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट, दिए गए शब्दों को शब्दकोश के अनुसार उनके क्रम में व्यवस्थित करना है, तो आपको डिक्शनरी जैसे देखने आता होगा उसी हिसाब से आप देखेंगे तो विकल्प डी इसका सही आंसर होगा। देखिए कैसे, आर तो सब में है तो आर से डिसाइड नहीं होगा, ई भी सब में है, ई से भी डिसाइड नहीं होगा। अब जो तीसरा लेटर है इससे डिवाइड हो जाएगा, एस है इसमें, इसमें भी है और इसमें भी भी है, और इसमें डब्लू है और इसमें क्या है, इसमें अच्छा इसमें टी है। तो अब कम से कम एक चीज़ तो पता है, पता है ना पक्का कि एस पहले आ जाएगा, तो कुल मिलाकर के एक नंबर पहले आ जाएगा, तो एक नंबर यहाँ पर पहले, यहाँ पर पहले, कम कम से कम ये दोनों तो नहीं आएगा।
अब इसका पाँच, पांचवा दूसरा नंबर में आ रहा है तो दूसरा वाला देखने से नहीं डिसाइड होगा, तीसरा वाला देखने से डिसाइड होगा। जब ये आप देखेंगे तो कुल मिलाकर डी आएगा, ऐसे ही आपको देखना होगा आगे में। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख दर्शनीय स्थलों से संबंध, अच्छा मैथ समाप्त हो गया है, तो प्रमुख दर्शनीय स्थलों से संबंधित जो सही विकल्प है उसको चुनना है। तो देखिए शुक्ल तालाब कानपुर में ये सही है और फांसी इमली शहीद स्थल ये प्रयागराज में है, दोनों सही है, तो विकल्प बीस का सही आंसर हो गया एक और तीन, ठीक है। प्रयागराज से याद आया, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय भी वहाँ खुला खोला जा रहा है। और कौशाम्बी पता नहीं क्यों याद आ रहा है, क्योंकि यहाँ बौद्ध जैन दोनों से संबंधित ये मतलब क्वेश्चन ऐसे बनता है ना, अच्छा यहाँ लिखा हुआ है कौशाम्बी इसीलिए याद आ रहा है। वो रहता है ना कि, कि उत्तर प्रदेश का कौन सा ऐसा स्थान है जहाँ बौद्ध और जैन दोनों से संबंधित स्थल है, तो कौशाम्बी है, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ था कि कड़क शाह बाबा का मज़ार कहाँ है, तो गलत भी यहाँ पर लिखा हुआ है प्रतापगढ़, ये कौशाम्बी में है। तो कड़क शाह बाबा का मज़ार भी कौशाम्बी में है और बौद्ध जैन दोनों से संबंधित है। ये भी गलत हो गया था फोर नंबर, बेल्हा देवी मंदिर ये कौशाम्बी में नहीं प्रतापगढ़ में है, और प्रतापगढ़ अमरूद के लिए मतलब अमरूद उत्पादन होता है वहाँ ठीक ठाक में। देखिए नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख संग्रहालयों से संबंधित सही विकल्प का चयन कीजिए। उत्तर प्रदेश से जो संबंधित जो पॉइंटर था ना वो शायद एक घंटे में आपका कंप्लीट हो जाएगा, अपलोडेड है वीडियो, तो उसको जरूर आप देख लीजिएगा बढ़ा बढ़ा करके, ठीक है। तीन पार्ट में है और फिर मास्टर वीडियो में भी है, तो आप देखेंगे तो मेरे ख्याल से एक घंटा या पैंतालीस मिनट में कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो क्या है क्वेश्चन इसमें, उत्तर प्रदेश संबंधित प्रमुख जो संग्रहालय हैं सही विकल्प का चयन करना है। तो भारत कला भवन संग्रहालय वाराणसी में है, उन्नीस सौ बीस में स्थापित हुआ था, सही है। लोक कला संग्रहालय लखनऊ में है, 1989 में स्थापित हुआ था, ये दोनों सही है। नाइनटीन नाइनटीन एटी नाइन से याद आना चाहिए कि उर्दू को राजकीय भाषा का दर्जा भी उन्नीस सौ नवासी या नाइनटीन एटी नाइन में ही मिला था, ठीक है। तो एक दो सही है, तीन तीन चार गलत था। कैसे गलत है मैं बताता हूँ। ये तो आंसर हो गया है। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कन्नौज में है, लेकिन इसका स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में नहीं, संतानवे में नहीं, छियानवे में हुआ था। और राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय जो मेरठ है वो उन्नीस सौ संतानवे में स्थापित हुआ था। इतना नज़दीक नज़दीक विकल्प बनाए हैं कि अगर कोई बच्चा पहले से बनाइए तो उसका मनोबल ही डाउन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख मेलों और उत्सवों से संबंधित सही विकल्प का चयन कीजिए। तो राम बारात मेला आगरा में लगता है। अच्छा, आगरा में सुलह कुल मेला भी लगता है। और पता है आगरा, ये उत्तर प्रदेश में कुल तीन कृषि निर्यात जोन है, तो उसमें से एक आगरा है जहाँ से आलू निर्यात किया जाता है। दो और कौन से हैं इसको जानने के लिए वो वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब देखिए शाकंभरी देवी मेला, तो ये सहारनपुर में लगता है। देखिए एक का आंसर यही मिल गया। सहारनपुर भी वो तीन कृषि निर्यात जोन में से एक सहारनपुर भी है, एक आगरा तो है जहाँ से आलू होता है निर्यात, एक है सहारनपुर जहाँ से आम निर्यात होता है, एक और है।
तो अब नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, जो सही वाला पहले पढ़ रहा हूँ। गढ़मुक्तेश्वर गंगा मेला यह हापुड़ में लगता है, और हापुड़ से याद आना चाहिए सबसे छोटा जिला भी है, यूपी में भी एग्जाम जो हुआ था उसमें पूछा भी था पीसीएस में। सैयद सलार उर्स मेला जो है ये बहराइच में लगता है, बाराबंकी में नहीं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इसका सी नंबर विकल्प सही हो गया। उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख निजी विश्वविद्यालयों के स्थापना वर्ष से संबंधित विषम विकल्प का चयन करना है। तो देखिए विषम विकल्प का चयन कैसे करेंगे, अच्छा कौन सा इसका इसमें इसमें आंसर हो जाएगा। बेनेट विश्वविद्यालय दिल्ली और एरा विश्वविद्यालय लखनऊ, संस्कृत विश्वविद्यालय मथुरा और मंगलायतन विश्वविद्यालय अलीगढ़। तो इसलिए इसमें बेमेल हो गया क्योंकि क्योंकि ये दिल्ली जो है ना उत्तर प्रदेश में नहीं है, ये तीनों एक ही जगह है, ठीक है। तो इसलिए करके, हालांकि इसका अभी इधर ऐसे कन्फ्यूजन हो सकता है क्योंकि ये दो हज़ार छः में हुआ था, लेकिन ये दो तीनों यूपी का है, ये दिल्ली का अलग से विषम हो गया। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के लखनऊ घराने से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। तो सही विकल्प का चयन विकल्प सी में है, जी एन गोस्वामी वायलिन के हैं, जबकि उस्ताद सखायत हुसैन खान ये सरोद से संबंधित हैं, उस्ताद इलियाज खान ये सितार से संबंधित हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो लास्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख हवाई अड्डों से संबंधित गलत विकल्प का चयन करना है। तो कोई गलत नहीं है क्योंकि खेरिया हवाई अड्डा आगरा में सही है, सरसावा हवाई अड्डा सहारनपुर में यह भी सही है, बमरौली हवाई अड्डा प्रयागराज में यह भी सही है। तो ये समाप्त हुआ। वीडियो संबंधित सुझाव जरूर दीजिएगा और आने वाले समय में पीसीएस मंत्रा का GS वाले test series अपलोड हो जाएगा जल्दी जल्दी। Thank you.